इस वीडियो में मैं आप लोगों को patna high court से रिलेटेड जो भी केस होता है उसका स्टेटस कैसे चेक करना है, घर बैठे आप अपने मोबाइल से आसानी से किसी भी केस का स्टेटस चेक कर सकते हैं, या आपसे रिलेटेड हो या आप किए हैं या आपको आपके ऊपर कोई किया है, ये सबसे रिलेटेड अगर आपके केस नंबर है, अगर नाम है, रिस्पोंडेंट का नाम है या जो पिटिशनर है उसका नाम है, तो आप लोग आसानी से किसी भी के, केस का स्टेटस चेक कर सकते हैं। मैं डिटेल्स में इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे चेक करना है और अगला सुनवाई कब होगा या जो अगली सुनवाई पिछला कब हुआ था, किस डेट को हुआ था, फैसला कब सुनाया गया है या कब कब सुनाया जाएगा, सब कुछ डिटेल्स में इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, किसी भी केस का स्टेटस चेक करने के लिए अगर patna high court में केस हुआ है तो आप लोग को सबसे पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मिल जाएगा। तो आप लोगों को सिंपली इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये patna high court का ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने आ जाए, देख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोग किसी केस का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आपको या तो मेन केस का नंबर होगा या जो आपका आपके ऊपर केस किया है या आप किसी पे केस किए हैं, तो ये पिटिशनर या रिस्पोंडेंट नेम या मेन केस नंबर से आप लोग किसी भी केस का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो डिटेल्स में मैं आप लोग को बताऊंगा। जब आप लोग इस वेबसाइट पर यहाँ पर आ जाओगे तो सिंपली आपको स्क्रॉल करना है। नीचे जब आप लोग स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा केस स्टेटस का। तो सिंपली आप लोगों को केस स्टेटस पर क्लिक कर देना है। अब केस स्टेटस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने सर्च करने वाला ऑप्शन आ जाएगा कि आप केस किस केस का स्टेटस चेक करना सक चाहते हैं, कैसे चेक करना चाहते हैं, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर डिटेल्स में दिख जाएगा। एक होता है सिविल केस और एक होता है क्रिमिनल केस। तो दो टाइप का केस होता है। तो अगर आपका क्रिमिनल केस है तो जो भी जैसे मर्डर हुआ आपका, किसी का चोरी डकैती, जो क्रिमिनल के टाइप में आता है वो आप लोगों को इसके इसमें सर्च करना होगा। और जो इसको छोड़ करके क्रिमिनल केस को छोड़ करके जो जो भी सारे बाकी केस आ जाते हैं वो आप लोग को इसमें सर्च करना होगा। इसमें आप लोगों को जैसे कि जो केस नंबर मिल जाता है सी डब्ल्यू जे सी या जो भी केस नंबर आपका मिला हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबका शॉर्ट फॉर्म में दिया गया है। आपका जो केस नंबर मिलेगा उस केस नंबर के आगे में लिखा रहता है। जैसे कि अगर as example C W J C आपका केस नंबर के आगे में लिखा है तो इसका फुल फॉर्म होता है सिविल रिट जुडिशियल केस। तो अभी जैसे बी टी एस सी के बी टी एस सी से रिलेटेड जो भी केस हुआ है उसके आगे में आप लोग को ये देखने को मिलेगा सी डब्ल्यू जे सी, इसका फुल फॉर्म यही होता है सिविल रिट जुडिशियल केस। और भी सारे अगर आपका केस नंबर दूसरा कैटेगरी का है तो इसमें से आप लोग उसको चूज कर लेंगे। तो एज एग्जांपल अगर आपका सी डब्ल्यू जे सी अगर केस है तो आप लोग यहाँ पर सी डब्ल्यू जे सी पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को केस नंबर डालना है। अगर आपके पास केस नंबर है तो आप लोग यहाँ पर केस नंबर डालिए। उसके बाद किस ईयर में केस किया गया है वो डालिए और यहाँ पर आपको कैप्चा दिखेगा, इस कैप्चा को इसमें फिल कीजिए और सर्च कर दीजिए, यहाँ से आपका स्टेटस आ जाएगा। ये तो हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका, और यहाँ पर देख सकते हैं इतने तरीके से आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास सी एन आर नंबर है तो उससे भी आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास token number है तो उससे भी चेक कर सकते हैं। अगर ये सब कोई भी चीज़ नहीं है, ए ओ नंबर है तो इसे भी चेक कर सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास मेन केस नंबर है तो इससे भी सर्च कर सकते हैं। अगर मान के चलिए आपके पास कुछ भी नहीं है, तो अगर आपको ये पता है कि केस किसके ऊपर हुआ है या कौन केस किया है, तो ये होता है इसी का पेटिशनर या रिस्पोंडेंट नेम। तो अगर आपको पता है कि किसके ऊपर केस हुआ है और कौन केस किया है, वो भी आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो मैं पहले ये तरीका बता देता हूँ, उसके बाद वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो सिंपली आप लोग अगर सर्च करना चाहते हो तो यहाँ पर बाय पेटिशनर या रिस्पोंडेंट नेम पर आप लोग जैसे क्लिक कीजिएगा तो ऐसा ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग पेटिशनर नेम या रिस्पोंडेंट नेम जिसके ऊपर केस हुआ है, अगर सही सही स्पेलिंग पता है आपको तो यहाँ पर डालिए, जिसके ऊपर केस हुआ है उसका नाम या जो केस किया है उसका नाम, दोनों में से कोई का नाम यहाँ पर डाल सकते हैं, उसका पूरे लिस्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर इसमें ऑल सेलेक्ट रहने दे सकते हैं। और किस ईयर का टोकन लिया गया है केस करने के लिए वो आप लोग यहाँ पर डालिएगा और कैप्चा में यहाँ पर डाल के सौ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर उसका स्टेटस आ जाएगा कितना केस हुआ है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन की बात करता हूँ तो यहाँ पर मैं डाल दिया the the Bihar technical service commission आगे में लगा रहता है। उसके बाद ईयर ऑफ 2020 मैं इसमें डाल देता हूँ और इसमें आठ सौ बावन जो इसका कैप्चा है इसमें डाल दिया आठ सौ बावन और यहाँ पर 100 पर क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन के ऊपर 2020 में जितने भी सारे केस हुए हैं आप लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। या कि यहाँ पर किसी का भी आप अपना नाम डाल के चेक कर सकते हैं, अगर आपके नाम पे केस हुआ है तो, या आप किसी पे केस किए हैं तो उसका नाम डालकर चेक कर सकते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ तक के बात। अब यहाँ पर आपको अगर किसी केस का डिटेल्स देखना है तो यहाँ पर आप लोगों को व्यू का ऑप्शन दिखेगा। तो सिंपली आप लोग यहाँ पर व्यू पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो इसका जो डिटेल्स है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। नीचे में आपको स्क्रॉल करना है, आप लोग देख सकते हैं उस केस का यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगा, शॉर्ट डिटेल्स यहाँ पर आता है। इसमें आपको मेन केस नंबर पता चल जाएगा, देख सकते हैं ये केस कौन किया है, इसका token number क्या है और ये जो डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जो किया है केस, किस डेट को किया है, किस पे किया है और उसका केस नंबर कितना है। ये बाद में आता है केस नंबर, तो पहले ये केस होता है, उसके कुछ दिन बाद उसका डिटेल्स वेरीफाई किया जाता है, उसके बाद ये केस नंबर दे दिया जाता है। तो केस नंबर का जो ये आप लोग देख सकते हैं केस नंबर यही होता है। इसके आगे में किस टाइप का केस है सब कुछ डिटेल्स में यहाँ पर दिया गया है। सी डब्ल्यू जे सी मैंने अभी आपको बताया, उसके बाद हाइफन रहता है, उसके बाद जो है ये दस एक सात नौ यही केस नंबर होता है, दस एक सात नौ ये केस नंबर हुआ। और जो किस ईयर में केस हुआ है वो नीचे में लिखा रहता है। तो यही टोटल सब मिला करके केस नंबर इसी को बोला जाता है। और अगर आप अलग अलग मेन देखिए तो ये होता है दस एक सौ उनासी, ये केस नंबर होता है और नीचे में जो पीछे जो रहता है वो डेट रहता है इसका। अगर आप यहाँ पर भी क्लिक करते हैं तो आपको इस केस से रिलेटेड सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं उस पर जैसे क्लिक कीजिएगा केस नंबर पे वहाँ से तो आपको यहाँ पर उस केस का पूरे डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगा कि ये किस डेट में केस हुआ है और कौन किया है, कहाँ पे किया है, इसका कब सुनवाई हुआ है, तो सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है। अगर आपको इनसे रिलेटेड जो भी सारा जैसे अलग-अलग डेट को इसका सुनवाई होती है, उस सुनवाई को नीचे में यहाँ पर जो भी सुनवाई होती है उस दिन उसका डिटेल्स यहाँ पर डॉक्यूमेंट में करके अपलोड कर दिया जाता है। तो जैसे कि देख सकते हैं 26 फरवरी 2021 को सुनवाई हुआ, इस पर क्लिक कीजिएगा आप लोग, इसके सामने जो व्यू लिखा है इस पर क्लिक कीजिएगा तो उस डेट का जो सुनवाई हुआ है यहाँ पर आपको दिख जाएगा। उसके बाद अगर आप किसी भी केस के जैसे कि ये सुनवाई हुआ 22 जून को, इसके आगे में यहाँ पर व्यू लिखा हुआ है, इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो एक आपके फ़ोन में पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। जिस डेट को ये 22 तारीख को ये जो जजमेंट हुआ, जो सुनवाई हुई है, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा 22/6/2021 को। तो इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप लोग इसी केस का अगर जजमेंट आता है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं सबसे नीचे में जजमेंट रहता है। ये केस का जो जिस दिन फाइनल डिसीजन आता है यहाँ पर देख सकते हैं रिकॉर्ड not found लिखा रहा है। अगर इसका जजमेंट आता है तो यहाँ पर आ जाएगा, उसको डाउनलोड करके आप लोग पढ़ सकते हैं। ये हो गया कि आप लोग जो पेटिशनर या रिस्पोंडेंट का नाम डालकर चेक करना हो उस तरह से आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि अगर आपके पास मेन केस नंबर है, किसी का भी कोई केस का मेन केस नंबर है, तो उसको आप लोग कैसे सर्च करना है, तो आप लोगों को क्या करना है, बैक का आ जाना है सिंपली, ऐसे जैसे होम पेज पे आए थे, फिर से आपको यहाँ पर Case Status पर क्लिक करना है और इसमें आप लोगों को यहाँ पर जो मैंने बताया कि जो टाइप का केस है उसमें आप लोग यहाँ पर क्लिक करके चूज कीजिए कि किस टाइप का केस है। अगर सी डब्ल्यू जे सी है तो यहाँ पर सी डब्ल्यू जे सी में क्लिक कीजिए, केस नंबर यहाँ पर डालिए। केस नंबर अगर आप लोग बी टी एस सी वाला देखना चाहते हैं तो यहाँ पर जो उसका केस नंबर है अट्ठाईस सौ तिरानवे है, आप लोग इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर ईयर, किस ईयर में केस हुआ है तो यहाँ पर 220 क्लिक करके यहाँ पर कैप्चा डालिए और उसके बाद सर्च पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप सर्च पर क्लिक कीजिएगा तो इस केस का डिटेल्स यहाँ पर आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा। तो ये थोड़ा टाइम लगता है, वेट करता है। और उसके बाद जैसे आप लोग देख सकते हैं जो अट्ठाईस सौ तिरानवे केस है 2020 का, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें आपको यहाँ पर एक्शन डेट देखने के लिए मिल जाएगा कि एक्स का जो एक्शन डेट है वो कब लिया जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं 23 जून 2021 का एक दिन फिर से दिया गया है। और इसमें कौन डेट को सुनवाई हुआ है पहले, उसके बाद किस डेट को हुआ, तो आप लोग देख सकते हैं इसका जो फर्स्ट सुनवाई हुआ था 7 फरवरी 2020 को ही हुआ था। उसके बाद ये carry forward, carry forward, adjourn, carry forward होते गया है और किस किस डेट को सुनवाई हुआ था सब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद अभी जो तेईस जनवरी को, तेईस जून को दिया था इसका टाइम जो इसका, उसके बाद फिर आज देख सकते हैं कैरी फॉरवर्ड होकर के 24 जून कर दिया गया है। और अगर आप लोग इसमें देखना चाहते हैं कि जो विभाग की तरफ से काउंटर एफिडेविट फाइल किया गया है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद नीचे में आइएगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका सुनवाई हुआ था उसमें क्या दिया गया स्टेटमेंट, आप लोग यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इसका जब जजमेंट आएगा तो आप लोग यहाँ पर जजमेंट के नीचे में आप लोगों को पीडीएफ ऐसे ही मिल जाएगा, इस पर जजमेंट वाला पे क्लिक करके आप लोग इसको देख सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग चेक कर सकते हैं किसी भी केस का। अगर आप स्टेटस देखना चाहते हैं तो जो भी केस आप ओपन कीजिएगा तो ये स्टेटस यहाँ पर ऊपर में ही दिखता है। आप लोग देख सकते हैं प्रेजेंट स्टेटस किस स्टेटस में है, ये तो अभी देख सकते हैं पेंडिंग है ये केस। और जैसे ही इस पर इसका अगर केस डिस्पोज हो जाता है तो यहाँ पर आपको डिस्पोज देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये आप लोग इसी तरह से किसी भी केस का यहाँ पर डिटेल्स डाल के चेक कर सकते हैं, जो भी आपका नाम हो या आपके केस किया गया है या जो भी सरकार या विभाग केस हुआ, तो इसी तरह से आप लोग चेक सक-, कर सकते हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से कर लीजिए, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन या डाउट या क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।